ये क्या हो रहा है माई भाई, एक के बाद एक सब बिगड रहा है, डिमाग भी काम नहीं कर रहा है, हाँ रोईद भाई, आ भाई, खोशी मनाने से पहले ही ऐसी कोई खबर आ जाती है, जिससे मान उदास हो जाता है, आ भाई कुछ समझ दे रहा है इस साल का, ये 2020 का छटवा म बॉलीड की बात मत कर यार, सब के सब फेक है, आ भाई उपर उपर से इस्टाग्राम और ट्वीटर पे पोस्ट डाल देते हैं, और चले जाते हैं, मैंने इसलिए कोई पोस्ट नहीं किया, क्योंकि इतने में जो सब कुछ हो रहा है, उसके वाज़े से रातों के नेन जब मेरे बाई उपिक पे सुशान काम कर रहा था, तब मैंने उसके साथ काफी समय बिताया, वो हमेशा साइंस की बात करता था, और हमेशा पॉसिटिव रहता था अगर उसे मैंने बैटिंग सीखा है, तो उसने भी मुझे एक्टिंग सीखा है, लेकिन हम किसी की खुशी नहीं बला सकते, कि उसके अंदर क्या चल रहा है, भाई वो आपने बॉलियोड में सारे लोग फेक है, वो बात की ना, तो वो मुझे बुरा लगा भाई, भाई हमारा मतलब सब को टार्गेट करने का नहीं है, हम बॉलियोड के उस कलंग की बात कर रहे है, जो हर करना पड़ेगा जिससे, जिससे सच में कुछ बदले, कैसे बदलेगा भाई सब, कैसे बदलेगा, सब के सब स्टार किट्स के फिल्में देखने जाते है, जो भी आउटसाइडर है, जिनका कोई गौट फदर नहीं है, और कुछ अच्छा कॉंटेंट लेके आथे, उनकी फ करता, एक बार मुझसे बात कर लेता, हाँ सब बोला भाई, जिनको भी ऐसे खायाल आते हैं, तो अकेले मत रहो, किसी से भी हमेशा बात करते रहो, आपके करीबी जो भी है, वो आपको समझेंगे, और आपको मुश्किल से बाहर निकालेंगे, और ऐसी कोई प्रॉब्लम न पहले काया थे ये लोग, मेरे मानों तो सब फैमिली के साथ रहो, उनसे बाते करते रहो, बाके सब मोहम आया हैं भाई